Hello friends, welcome to RajNEET Medical Education. इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे ABG Analysis या फिर एबीजी को कैसे इंटरप्रेट करें। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्लिनिकल सेटिंग्स में। एवरी डे आप पेशेंट्स एनकाउंटर करते हैं जिसकी आप एबीजी सैंपल लेते हैं और then आपको ABG Analysis करनी होती है। So let's start the video. ABG analysis, ABG क्या होता है? एबीजी को बोलते हैं arterial blood gas analysis, that is ABG. So arterial blood gas analysis, so name से क्लियर है आर्टीरियल ब्लड। सो इसमें हम आर्टीरियल ब्लड का सैंपल लेंगे, ब्लड हम आर्टरी से लेंगे ना कि वेन से। सो ये क्या होता है, is a laboratory test to monitor the patient's acid base balance. हम पेशेंट का Acid Base Balance चेक करते हैं ABG Analysis के थ्रू। मींस पेशेंट का जो बॉडी है, जो ब्लड है वो एसिडिक है या फिर बेसिक है। अगर बेसिक होगा तो एल्कलोसिस, एसिड होगा तो एसिडोसिस। सो वो हम चेक करते हैं एबीजी सैंपल के through. ABG blood sample is taken from an artery, और आर्टरी में से कौन कौन सी मेन या फिर कॉमन आर्टरीज है जहां से ब्लड सैंपल लिया जाता है? रेडियल आर्टरी, ब्रेकियल आर्टरी और समटाइम्स फिमोरल आर्टरी से भी सैंपल लिया जाता है। Then ABG helps health care provider to interpret conditions that affect respiratory system. कोई ऐसी कंडीशन जो कि रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट कर रही है वो हमें पता लग जाता है। सर्कुलेटरी सिस्टम और मेटाबॉलिक प्रोसेसेस, कोई मेटाबॉलिक प्रोसेसेस डिस्टर्बेंसेस हुई है बॉडी में वो पता लग जाता है। मेटाबॉलिक प्रोसेसेस क्या होता है? How body transforms food into energy. So जो भी हम फूड लेते हैं वो एनर्जी में जो ट्रांसफर होता है उसको बोलते हैं मेटाबॉलिक प्रोसेस। और अगर उसमें कोई डिस्टर्बेंस हुई है तो Acid Base Balance में भी डिस्टर्बेंस होती है, वो एबीजी के थ्रू हम पता लगा सकते हैं। Then आता है normal values in arterial blood gas analysis. अब एबीजी में हम क्या क्या देखते हैं, कुछ वैल्यूज होती हैं जो कि हम देखते हैं। सबसे पहला वेरी इंपॉर्टेंट पीएच। पीएच हम देखते हैं। पीएच क्या होता है? पावर ऑफ हाइड्रोजन आयंस। कितने किस सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयंस हैं वो है पीएच। सो पीएच नॉर्मल हमारे ब्लड का पीएच क्या होता है? 7.35 टू 7.45। वेरी इंपॉर्टेंट, ब्लड का पीएच हम देखते हैं या फिर एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड और प्लाज्मा का पीएच हम देखते हैं जो कि कितना होता है? 7.35 टू 7.45। नाउ अगर ब्लड पीएच 7.35 से कम हो तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? एसिडिक। एसिडिक और एसिडोसिस। और अगर ब्लड पीएच 7.45 से ज़्यादा हो तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? बेसिक। और बेसिक को हम क्या बोलते हैं? एल्कली। इसलिए इस कंडीशन का नाम क्या हो जाता है? एल्कलोसिस। नाउ अगर एसिडिक है मींस पीएच क्या है? कम है 7.35 से। अगर पीएच कम है तो it means उस सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयंस की कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है। ऐसे ही अगर 7.45 से ज़्यादा पीएच है it means pH ज़्यादा होने का मतलब है कि उस सोल्यूशन में हाइड्रोजन आयन की कॉन्सेंट्रेशन कम है और हाइड्रोजन आयंस कौन लिबरेट करता है? Acid. Now second is partial pressure of CO2।
PaCO2 very important, CO2 का अमाउंट देखते हैं ब्लड में कितना है। सो CO2 का नॉर्मल जो पार्शियल प्रेशर है वो कितना होता है, 35 टू 45 मिलीमीटर्स ऑफ मर्करी। ये आप याद रख सकते हैं, पीएच से ही लास्ट के डिजिट 35 टू 45, तो ये पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 होता है हमारा। CO2, जब भी हम CO2 की बात करें तो CO2 क्या होता है, ये एक इक्वेशन है, CO2 plus H2O, जब CO2 cell से निकलती है वो वाटर के साथ रिएक्ट करती है और क्या बनाती है, carbonic acid, that is H2CO3, और H2CO3 क्या रिलीज करते हैं, H पॉजिटिव आयन प्लस एक बाइकार्बोनेट बेस। सो CO2 की प्रेजेंस में क्या निकलते हैं, हाइड्रोजन आयंस, इसलिए CO2 क्या है, एक एसिडिक गैस है। तो जब भी CO2 की बात होती है तो हम ये याद रखें कि जितना ज़्यादा CO2 उतने ज़्यादा हाइड्रोजन आयन, मीन्स जितना ज़्यादा CO2 हमारी बॉडी में होगा उतनी ही ज़्यादा हमारी बॉडी एसिडिक होगी। ऐसे ही CO2 जितना कम होगा उतनी हमारी बॉडी बेसिक होगी। तो 35 टू 45, अगर 35 से कम होता है पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 हमारी बॉडी में, तो इट मीन्स हमारी बॉडी में क्या बढ़ेगा, ज़्यादा बेस। और अगर 45 से ज़्यादा होती है CO2, it means हमारी बॉडी में क्या बढ़ेगा, एसिड। तो नॉर्मल वैल्यू है 35 टू 45, ये इसका ऑपोजिट होता है, पीएच का उल्टा। 7.35 से कम क्या है, एसिडिक, तो 35 से कम क्या है, बेसिक CO2। ऐसे ही 7.45 से ज़्यादा क्या होता है, पीएच एल्कलोसिस होता है, और CO2 अगर 45 से ज़्यादा है तो वो क्या होता है, एसिडिक होता है। क्यों होता है, क्योंकि CO2 के बनने से CO2 अगर हमारी बॉडी में ज़्यादा होती है तो हाइड्रोजन आयन ज़्यादा निकलते हैं, इसलिए जब भी CO2 की बात हो तो याद रखना ये क्या है, एसिड। तो CO2 को जब भी हम बात करेंगे तो हम क्या याद रखेंगे कि एसिड, कि मीन्स अगर CO2 का लेवल 45 से ज़्यादा हो गया तो एसिडिक कंडीशन होगी ये हमारी बॉडी में। तो एक और चीज़ CO2 से आपने क्या याद रखना है, रेस्पिरेटरी। जब भी हम CO2 की बात करें, सपोज पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 में कोई चेंज आया है तो हमने क्या याद रखना है कि रेस्पिरेटरी है वो। जैसे कि अगर पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 45 से ज़्यादा हो गया तो वो होगा Respiratory Acidosis, क्योंकि CO2 मैंने क्या बोला, आप याद रखें इसको एसिड से, कि अगर एसिड ज़्यादा हो गया तो एसिडोसिस कंडीशन, और अगर पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 की बात हो रही है तो रेस्पिरेटरी कंडीशन आएगी। ऐसे ही 35 से कम हो गया तो रेस्पिरेटरी होगी लेकिन एल्कलोसिस। देन उसके बाद आता है वेरी इंपॉर्टेंट HCO3 minus bicarbonate, ये वाले HCO3 minus bicarbonate ions, ये कौन कंट्रोल करता है, CO2 को कौन कंट्रोल करता है, लंग्स, लंग्स कंट्रोल करता है, इसलिए ये क्या है, रेस्पिरेटरी। बाइकार्बोनेट को कौन कंट्रोल करता है, किडनीज, क्योंकि किडनीज ही बाइकार्बोनेट को रीएब्जॉर्ब करती है या फिर नहीं रीएब्जॉर्ब करना वो किडनीज पर डिपेंड करता है। तो जब भी HCO3 minus bicarbonate की बात आएगी तो आपने क्या याद रखना है, किडनीज। और किडनीज है तो क्या आएगा, मेटाबॉलिक। इट मीन्स अगर बाइकार्बोनेट की नॉर्मल रेंज कितनी है हमारी बॉडी में, 22 टू 26 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर ब्लड में इतना लेवल इसका होता है बाइकार्बोनेट का। तो अगर इसके लेवल में कोई चेंज आता है तो याद रखना कि वो क्या होगी, मेटाबॉलिक कंडीशन। और मीन्स अगर 22 से 22 टू 26 होती है नॉर्मल रेंज बाइकार्बोनेट की, 22 से कम हो गया तो आप याद रखना कि बाइकार्बोनेट क्या है, बेस। ये क्या होता है, बेस। सो CO2 अगर एसिड है तो बाइकार्बोनेट बेस है, और अगर बेस का अमाउंट बॉडी में कम हो गया तो क्या ज्यादा होगा, एसिड। तो ये जितना कम होगा, ये पीएच के जैसा है, जैसे पीएच 7.35 से कम हो गया तो एसिडिक, ऐसे ही बाइकार्बोनेट अगर 22 से कम हो गया मींस बेस कम हो गया बॉडी में तो एसिडिक कंडीशन, तो क्या आएगा, एसिडोसिस। ऐसे ही 26 से ज्यादा हो गया अगर बाइकार्बोनेट, क्योंकि बेस ज्यादा हो गया बॉडी में, तो क्या कंडीशन आएगी, एल्कलोसिस। देन आता है partial pressure of O2, oxygen का पार्शियल प्रेशर कितना होता है ब्लड में, 80 to 100 millimetres of mercury. Oxygen saturation कितनी होती है नॉर्मल, 94 टू 100%। नाउ ये जो तीन चीजें हैं, कौन सी तीन, pH, partial pressure of CO2 और बाइकार्बोनेट का लेवल, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है ABG Analysis के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आपको एबीजी को इंटरप्रेट करना है तो ये तीन चीजों को आप देखेंगे। तो ये याद रखिए तीन चीजें क्या है, पीएच 7.35 टू 45, ये नॉर्मल पीएच है, अगर 7.35 से कम हो गया तो एसिडोसिस, अगर 7.45 से ज्यादा हो गया तो alkalosis. Partial pressure of CO2 इसका ऑपोजिट है, क्योंकि ये एसिड है CO2, तो अगर 35 से कम एसिड हो गया तो कौन सी कंडीशन होगी, बेस कंडीशन होगी, मींस एल्कलोसिस, और 45 से ज्यादा हो गया तो एसिडोसिस। साथ ही साथ CO2 क्या है, रेस्पिरेटरी है, लंग्स कंट्रोल करता है, तो ये रेस्पिरेटरी कंडीशन आएगी। ऐसे ही बाइकार्बोनेट 22 टू 26 होता है नॉर्मल, 22 से कम हो गया तो एसिडोसिस, 26 से ज़्यादा हो गया तो एल्कलोसिस। और बाइकार्बोनेट क्या है, मेटाबॉलिक है, तो अगर बाइकार्बोनेट की कॉन्सेंट्रेशन में चेंज आता है तो वो मेटाबॉलिक कंडीशन होगी। अब Goals of ABG Analysis, हम गोल्स क्या है हमारे एबीजी, जब भी हमारे पास कोई एबीजी आती है तो हम सबसे पहले क्या गोल रखेंगे कि वो एसिडोसिस है या एल्कलोसिस, वो हम देखेंगे पीएच को देख के, पीएच को देखेंगे उसको, देन हम एनालाइज करेंगे कि ये कंडीशन एसिडोसिस है या फिर एल्कलोसिस है। जैसे कि मैंने बताया अगर 7.35 से कम पीएच हो गया तो एसिडोसिस, 7.45 से ज़्यादा हो गया तो एल्कलोसिस। समटाइम्स पीएच नॉर्मल होता है, वो कॉम्पनसेशन में आएगा, वो अभी हम डिस्कस करेंगे। देन सेकंड आता है रेस्पिरेटरी और मेटाबॉलिक। देन हमने सेकंड चीज क्या देखनी है कि क्या ये रेस्पिरेटरी है या फिर मेटाबॉलिक है। तो रेस्पिरेटरी कब आएगा, जब पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 में चेंज होगा तो रेस्पिरेटरी, मेटाबॉलिक कब आएगा, जब बाइकार्बोनेट के लेवल में चेंज होगा तो मेटाबॉलिक। अब कई बार क्या होता है दोनों ही प्रेजेंट होते हैं, वो भी कॉम्पनसेशन में आता है, वो भी हम देखते हैं। देन आता है थर्ड गोल कि हमारी एबीजी अनकॉम्पनसेटेड है, फुली कॉम्पनसेटेड है या फिर पार्शली कॉम्पनसेटेड है।
अनकॉम्पनसेटेड कब होगा कि जब जो बाइकार्बोनेट और पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 में से कोई एक वैल्यू चेंज होगी और बाकी नॉर्मल होगी और पीएच भी चेंज होगा, तो पीएच चेंज होगा और PaCO2 और बाइकार्बोनेट के लेवल में से कोई एक वैल्यू चेंज होगी तो वो क्या होती है, अनकम्पनसेटेड। फुली कॉम्पनसेटेड क्या होती है, जब भी याद रखना फुली कॉम्पनसेटेड तब होगी जब पीएच नॉर्मल होगा और बाकी की दोनों वैल्यू क्या होगी, चेंज होगी। पार्शियली कॉम्पनसेटेड कब होती है, जब तीनों की तीनों वैल्यू चेंज होती है, पीएच भी चेंज होता है, बाइकार्बोनेट का लेवल भी चेंज होता है और पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 भी चेंज होता है। तो ये चीजें आपने ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट हम देखेंगे how lungs and kidneys help each other, means compensation कैसे होती है। जो थर्ड वाला मैंने स्टेप बताया कि uncompensated, fully compensated, partially compensated, ये है क्या? तो दो मेन ऑर्गन्स है, किडनीज और लंग्स, जो कि एक दूसरे की हेल्प करते हैं और Acid Base Balance को बनाने में बहुत इंपॉर्टेंट दो ऑर्गन्स है, किडनीज एंड लंग्स। अब सपोज लंग्स में कोई प्रॉब्लम है, कौन सी कंडीशन होगी लंग्स में प्रॉब्लम होगी तो रेस्पिरेटरी कंडीशन। और अगर रेस्पिरेटरी एसिडोसिस है, एसिडोसिस का मतलब मैंने आपको क्या बताया था कि CO2 को याद रखना जब भी रेस्पिरेटरी की बात होगी। तो अगर CO2 का लेवल हमारी बॉडी में ज़्यादा होता है तो क्योंकि CO2 मैंने आपको क्या बताया कि ये एसिड है, क्योंकि ये H पॉजिटिव आयंस को रिलीज करता है, तो इसकी अमाउंट अगर ज़्यादा हो गया बॉडी में तो कौन सी कंडीशन होगी, एसिडोसिस। सो Respiratory Acidosis में क्या हो रहा है कि लंग्स क्या कर रहे हैं, हाइपोवेंटिलेशन कर रहे हैं। हाइपोवेंटिलेशन का क्या मतलब हो रहा है कि स्लो ब्रीदिंग कर रहे हैं, जिसके कारण क्या हो रहा है, CO2 हमारी बॉडी में रिटेन रह रहा है। जब CO2 का लेवल इंक्रीज हो जाएगा बॉडी में तो पीएच क्या हो जाएगा, डिक्रीज, और रेस्पिरेटरी एसिडोसिस हो जाएगी। अब किडनीज कैसे हेल्प करेगी इसकी, ये दोनों एक दूसरे की हेल्प करते हैं, बहुत अच्छे फ्रेंड है। जब किडनीज इसकी हेल्प करेगी, स्टार्ट कर देगी किडनीज। किडनीज क्या है, लेट है, लेट लतीफ मतलब ये एकदम से हेल्प करना स्टार्ट नहीं करते, लेट आते हैं, लेकिन इनकी हेल्प की हुई बहुत अच्छी होती है, इफेक्टिव होती है। तो किडनीज क्या करेगी, अब किडनीज ने क्योंकि इसको पता चल गया किडनीज को बॉडी में एसिड ज़्यादा हो गया है, तो ये क्या करेगी, बेस को बॉडी में बढ़ाने की कोशिश करेगी। अब बेस क्या है हमारा, बाइकार्बोनेट, HCO3 minus, तो ये इसकी ज़्यादा से ज़्यादा रीएब्जॉर्प्शन करेगी, मींस यूरिन में सिक्रीट नहीं होने देगी और ब्लड में वापस इसको भेज देगी बाइकार्बोनेट को। और सिक्रीट किसको करेगी, एसिड को, क्योंकि पता है एसिडोसिस हो गया बॉडी में, तो एसिड बाहर निकालना है, तो हाइड्रोजन आयन को ये सिक्रीट कर देगी। इस तरह से क्या होगा, पीएच इंक्रीज होना वापस स्टार्ट हो जाएगा, उसको क्या बोलते हैं, मेटाबॉलिक कॉम्पनसेशन, क्योंकि किडनीज ने अब कॉम्पनसेट करना स्टार्ट कर दिया है। इसका ही ऑपोजिट अगर लंग्स में रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस हो जाता है, means partial pressure of CO2 decrease हो जाता है और पीएच क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, तो किडनीज इसका ऑपोजिट करेगी। एल्कलोसिस में क्योंकि किडनीज को पता है कि बेस ज्यादा हो गया बॉडी में, तो ये जो बाइकार्बोनेट है इसको कम रीअब्सॉर्ब करेगी और ये जो H पॉजिटिव आयंस है इसका रीएब्जॉर्प्शन बढ़ा देगी, जिससे क्या होगा, पीएच वापस से डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा, या तो नियर नॉर्मल होगा या नॉर्मल आ जाएगा। तो क्या है मेटाबॉलिक कॉम्पनसेशन। इसी का ऑपोजिट क्या है कि अगर किडनीज की प्रॉब्लम की वजह से मेटाबॉलिक कंडीशन हो रही है, जैसे कि यहाँ पर मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो गया, सपोज रीनल फेलियर हो गया है, रीनल फेलियर में क्या होगा, मेटाबॉलिक एसिडोसिस होगा। एसिडोसिस कब होगा, जब हाइड्रोजन आयन की कॉन्सेंट्रेशन बॉडी में ज्यादा हो जाएगी, तो किडनीज क्या कर रही है, रिटेन करने लग जाती है हाइड्रोजन आयन को, और लॉस किसका हो जाता है, बाइकार्बोनेट आयंस का। तो इससे क्या होता है, फॉल इन पीएच, क्योंकि एसिडोसिस कंडीशन है तो मेटाबॉलिक एसिडोसिस। अब लंग्स को पता चल गया कि किडनी मुसीबत में है, किडनी की वजह से बॉडी में एसिडोसिस हो रहा है। अब लंग्स क्या करेगा, एसिड को बाहर निकालेगा। एसिड को कैसे बाहर निकालेगा, लंग्स क्या कंट्रोल करता है, CO2। तो लंग्स क्या करेगा, हाइपर वेंटिलेट करेगा, ज्यादा से ज्यादा ब्रीदिंग करेगा, रेस्पिरेटरी रेट को इंक्रीज करेगा, तो पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि CO2 body से बाहर चली गई। जब CO2 body से बाहर चली गई तो PaCO2 decrease हो गया और पीएच क्या हो गया, इंक्रीज होना स्टार्ट हो गया। इसको बोलते हैं रेस्पिरेटरी कॉम्पनसेशन। इसी का ऑपोजिट अगर मेटाबॉलिक एल्कलोसिस होता तो किडनी क्या करती है, एल्कलोसिस है तो मतलब बेस को ज्यादा से ज्यादा बॉडी में बना के रखती, तो इसका अमाउंट इंक्रीज हो जाता और पीएच क्या हो जाता, इंक्रीज हो जाता। तो लंग्स क्या करते हैं, अब पता है लंग्स को एल्कलोसिस कंडीशन हो गई है, तो लंग्स क्या करेगा, CO2 को बॉडी में बना के रखेगा, तो हाइपोवेंटिलेशन करेगा। हाइपोवेंटिलेशन करेगा तो CO2 ज्यादा हो जाएगी बॉडी में, फॉल इन पीएच होगा और एसिडोसिस कंडीशन होने लग जाएगी, दोबारा से रेस्पिरेटरी कॉम्पनसेशन हो जाएगा। तो इस तरह से ये दोनों ऑर्गन्स एक दूसरे की हेल्प करते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, कॉम्पनसेशन। अब मैंने आपको बताया था एक होता है अनकम्पनसेटेड। अनकम्पनसेटेड का मतलब कि ये जो दोनों ऑर्गन्स हैं एक दूसरे की हेल्प नहीं कर रहे हैं, अभी अभी ये अपना अपना देख रहे हैं, तब होता है अनकम्पनसेटेड। अब फर्स्ट एबीजी हम इंटरप्रेट करते हैं। एबीजी रिजल्ट्स हमारे सामने क्या है, सबसे पहले हमने क्या देखना है, हमारा गोल क्या था, पीएच को देखना। तो पीएच यहाँ पर क्या है, 7.1, नॉर्मल कितना होता है 7.35 टू 7.45, तो पीएच क्या है, नॉर्मल से कम है। सो, हमारा फर्स्ट गोल क्या है, पीएच को देखना। जब पीएच नॉर्मल से कम है तो वो कंडीशन क्या होगी, एसिडिक, और वो कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, एसिडोसिस। अब सेकेंड गोल हमारा क्या है, देखना कि रेस्पिरेटरी कंडीशन है या मेटाबॉलिक कंडीशन है। तो रेस्पिरेटरी कंडीशन कब होती है, जब पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 में चेंज आता है। तो यहाँ पर 35 टू 45 नॉर्मल है, पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 क्या है, 54 है, मींस इंक्रीज है, तो ये रेस्पिरेटरी कंडीशन है। बाइकार्बोनेट का लेवल क्या है, 24, 22 टू 26 नॉर्मल है, तो बाइकार्बोनेट का लेवल नॉर्मल है। अब मैंने आपको अनकम्पनसेटेड में क्या बताया था कि पीएच एबनॉर्मल होगा और इन दोनों में से कोई एक कंडीशन एबनॉर्मल होगी। कौन सी एबनॉर्मल है, Partial pressure of CO2 respiratory, तो ये कंडीशन क्या है? Respiratory acidosis. और इज इट अनकम्पनसेटेड और compensated? It is uncompensated respiratory acidosis, क्योंकि अभी बाइकार्बोनेट को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वो नॉर्मल है कि तू अभी अपना देख, वैसे भी ये लेट है, ये लेट ही आते हैं। अब देखो हमने ये भी पता लगा लिया कि ये रेस्पिरेटरी एसिडोसिस है। यहाँ पर CO2 का लेवल क्या था? इंक्रीज था, तो हमें यहाँ से भी पता चलता है कि यहाँ पर एसिडिक कंडीशन हो रही है, क्योंकि CO2 मैंने आपको क्या बोला था कि उसको याद रखना कि ये एसिड है, तो जितना ज़्यादा बॉडी में एसिड होगा उतनी एसिडोसिस कंडीशन होगी। तो ये जस्टिफाई कर रहा है क्योंकि partial pressure of CO2 increase है, तो ये रेस्पिरेटरी कंडीशन तो है ही है। हम पीएच को बिना देखे भी बता सकते हैं कि बॉडी में एसिडोसिस हो रहा है, लेकिन पीएच हमें दिया हुआ है तो हमने पता लगा लिया कि ये रेस्पिरेटरी एसिडोसिस है। नेक्स्ट कंडीशन देखते हैं, एबीजी रिजल्ट्स देखते हैं। हमारा फर्स्ट गोल क्या है, ये पता लगाना कि एसिडोसिस है या एल्कलोसिस है। पीएच क्या है? 7.1, नॉर्मल क्या है? 7.35 टू 7.45। पीएच नॉर्मल से कम है, 7.1 है। पीएच कम है तो कौन सी कंडीशन है? एसिडिक एसिडोसिस। अब दोनों में से हम देखेंगे अब नॉर्मल कौन सी है। पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 40 है तो 35 टू 45 नॉर्मल है, तो ये नॉर्मल है। बाइकार्बोनेट का लेवल क्या है? 18 है, 22 टू 26 है नॉर्मल, तो बाइकार्बोनेट का लेवल क्या है? कम है। बाइकार्बोनेट क्या है? बेस है। बेस का लेवल बॉडी में कम है, जब बेस का लेवल बॉडी में कम होगा तो कौन सी कंडीशन होगी? एसिडोसिस या एल्कलोसिस? बेस कम है तो एसिड ज्यादा है, तो कौन सी कंडीशन है? एसिडोसिस। यही पीएच बता रहा है कि एसिडोसिस कंडीशन है, और क्योंकि बाइकार्बोनेट के लेवल में चेंज है तो ये कौन सी कंडीशन हुई? मेटाबॉलिक। तो ये क्या होगी कंडीशन? Metabolic acidosis. और मेटाबॉलिक एसिडोसिस है, कॉम्पनसेटेड है या अनकॉम्पनसेटेड है? अनकॉम्पनसेटेड है, क्योंकि जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसको अभी कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि बाइकार्बोनेट का लेवल ज़्यादा है या कम है, वो अभी मस्त है, तो उसका लेवल नॉर्मल है। तो दो लेवल एबनॉर्मल है, एक नॉर्मल है, तो ये कौन सी है? मेटाबॉलिक एसिडोसिस और अनकॉम्पनसेटेड, क्योंकि पीएच भी एबनॉर्मल है। देन नेक्स्ट हम इंटरप्रेट करते हैं। सबसे पहले हमारा गोल क्या है? एसिड है या बेस है, तो पीएच देख के पता लगाएंगे। 7.51, 7.35 टू 7.45 नॉर्मल है। पीएच हमारा इंक्रीज जा रहा है, तो इंक्रीज पीएच का मतलब क्या है? बेस बॉडी में ज़्यादा है, मींस एल्कलोसिस कंडीशन है। Then partial pressure of CO2 देखेंगे। पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 26 है, 35 टू 45 नॉर्मल है। 26 मतलब CO2 का अमाउंट बॉडी में कम हो रहा है, क्योंकि अब हमने देखना है कि रेस्पिरेटरी कंडीशन है या मेटाबॉलिक कंडीशन है। तो CO2 क्या है? एसिड है, एसिड का अमाउंट बॉडी में कम हो रहा है, तो कौन सी कंडीशन होगी? बेस, जो कि पीएच बता रहा है, एल्कलोसिस। और CO2 के लेवल में चेंज है तो CO2 कौन कंट्रोल करता है? हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम, तो Respiratory Alkalosis.
Respiratory alkalosis condition. Bicarbonate देखते हैं 24 है, 22 टू 26 नॉर्मल है, तो 24 भी नॉर्मल है, इसी रेंज में आ रहा है, तो ये रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस है। और कौन सी कंडीशन है, अनकॉम्पनसेटेड और कॉम्पनसेटेड? It is uncompensated. क्यों? क्योंकि बाइकार्बोनेट को अभी कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि इसमें चेंज आया है, पीएच में चेंज आया है, तो अभी वो नॉर्मल ही है, that is uncompensated respiratory alkalosis. Then उसके बाद पीएच को देखते हैं सबसे पहले 7.53 एसिडिक है या बेसिक है। 7.53 क्या है, इंक्रीज पीएच है, नॉर्मल से इंक्रीज है तो एल्कलोसिस कंडीशन। देन उसके बाद पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 कितना है, 42, 35 टू 45 नॉर्मल है, तो 42 क्या है, नॉर्मल है। देन बाइकार्बोनेट क्या है, 32, 22 टू 26 नॉर्मल है, बाइकार्बोनेट का लेवल इंक्रीज हुआ हुआ है, तो कौन सा कंडीशन आएगी, मेटाबॉलिक। बाइकार्बोनेट को कौन कंट्रोल करता है, किडनीज कंट्रोल करती है, और वो मेटाबॉलिक कंडीशन होती है अगर बाइकार्बोनेट के लेवल में चेंज आता है तो ये कौन सी कंडीशन हुई, मेटाबॉलिक एल्कलोसिस। कॉम्पनसेटेड है या अनकॉम्पनसेटेड है? अब देखो सबसे पहले जब भी एल्कलोसिस की बात आ रही है तो बाइकार्बोनेट क्या है, बेस है 32, तो बेस का लेवल बॉडी में इंक्रीज हो गया, ऑफकोर्स एल्कलोसिस कंडीशन होगी। बाइकार्बोनेट के लेवल में चेंज है तो मेटाबॉलिक है। अनकॉम्पनसेटेड है या कॉम्पनसेटेड है? ये अनकॉम्पनसेटेड है क्योंकि अभी लंग्स को कोई फर्क नहीं पड़ता। अब आई होप आपको अनकॉम्पनसेटेड एबीजी समझ आ गई हो। तो अनकॉम्पनसेटेड एबीजी में क्या होता है कि पीएच हमेशा एबनॉर्मल होगा और इन दोनों में से पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 और बाइकार्बोनेट में से कोई एक वैल्यू एबनॉर्मल होगी और दूसरी वैल्यू क्या होगी, नॉर्मल होगी। देन आता है हमारी कॉम्पनसेशन की बारी। अब कॉम्पनसेटेड एबीजी में क्या होता है? कॉम्पनसेटेड एबीजी में क्या होता है कि जो पीएच है वो नॉर्मल भी हो सकता है और पीएच एबनॉर्मल भी हो सकता है। पीएच नॉर्मल कब होगा, मतलब कि जब फुल कॉम्पनसेशन हो गई है और लंग्स और किडनीज ने एक दूसरे की अच्छे से हेल्प कर दिया और पीएच नॉर्मल आ गया, तब उसको हम बोलेंगे full compensated. PH near normal हो सकता है, मींस पीएच एबनॉर्मल भी हो सकता है। जब पीएच एबनॉर्मल होगा मींस लंग्स और किडनीज एक दूसरे की हेल्प तो कर रही हैं लेकिन अभी पीएच को वापस नॉर्मल नहीं ला पाई, तो उसको हम क्या बोलते हैं, पार्शियली कॉम्पनसेटेड। अब जब फुल कॉम्पनसेशन होता है तो पीएच नॉर्मल होता है, तब हम कैसे बताएंगे कि बॉडी में एसिडिक कंडीशन है या एल्कलोसिस कंडीशन है, तो उसकी एक ट्रिक है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, 7.35 टू 7.45 नॉर्मल पीएच होता है ब्लड का, तो अगर 7.35 की साइड पीएच है तो हम उसको क्या बोलते हैं, स्लाइटली एसिडिक। अगर 7.45 की साइड पीएच है तो उसको क्या बोलते हैं, स्लाइटली एल्कलोटिक। तो हम सेंटर में क्या रखते हैं, 7.4। 7.40 से अगर कम पीएच है मीन 7.39, 38, 37, 36, 35, तो यहाँ तक ये कौन सी है? Slightly acidic. याद रखना अगर 7.40 से कम पीएच है, नॉर्मल पीएच के केस में कह रही हूँ कि अगर एबीजी का नॉर्मल पीएच है फुल कॉम्पनसेटेड में, तब हम क्या देखेंगे, पीएच को कैसे जज करेंगे कि वो एसिडिक है या एल्कलोसिस है। तो 7.4 हम सेंटर में लेंगे और 7.40 से कम जो पीएच आता है 7.35 तक, उसको हम बोलते हैं स्लाइटली एसिडिक साइड, मीन्स वो हमारी क्या कंडीशन होगी, एसिडोसिस। 7.40 से ज़्यादा 4 1 2 3 4 4 4 5 तक, ये कंडीशन क्या होगी, स्लाइटली एल्कलोटिक, स्लाइटली बेसिक, मतलब कौन सी कंडीशन हो जाएगी, एल्कलोसिस। अब हम एबीजी इंटरप्रेट करते हैं। सबसे पहले आता है एबीजी रिजल्ट्स में हमने हमारा फर्स्ट गोल क्या है देखना, एसिडिक है या बेसिक है। तो पीएच क्या है 7.26, नॉर्मल पीएच क्या है 7.35 टू 7.45, 7.26 क्या है नॉर्मल पीएच से कम है, तो ये कौन सी कंडीशन होगी, एसिडिक, और कौन सी कंडीशन आएगी, एसिडोसिस। अब हमारा सेकेंड गोल क्या है, रेस्पिरेटरी है या मेटाबॉलिक है, ये पता लगाना। तो पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 क्या है, 32 है, मीन्स 35 से 45 से कम है, तो ये बता रहा है कि ये रेस्पिरेटरी कंडीशन भी हो सकती है। बाइकार्बोनेट क्या है, 18 है, 22 टू 26 नॉर्मल है, तो 18 भी अब नॉर्मल है, तो ये बता रहा है कि कौन सी कंडीशन हो सकती है, मेटाबॉलिक कंडीशन भी हो सकती है। अब आप ये देखो पीएच हमारा क्या है, एसिडोसिस, मीन्स एसिड बॉडी में बन रहा है। एसिड CO2 और बाइकार्बोनेट में से कौन सा है, CO2 है। अब CO2 का अमाउंट देखते हैं क्या हो रहा है, CO2 का अमाउंट कम हो रहा है, 35 से 45, 32 कम है मतलब नॉर्मल से, तो CO2 का अमाउंट कम है, एसिड का अमाउंट कम है, तो एसिडिक कंडीशन तो हो नहीं सकती क्योंकि एसिड का अमाउंट तो कम है। तो अब बेस को देखते हैं क्या है, बेस क्या है, 22 टू 26 से कम है, मीन्स 18 है, तो बेस का अमाउंट कम है बॉडी में, जिसकी वजह से एसिडिक कंडीशन हो रही है। तो ये कौन सी कंडीशन है, क्योंकि बाइकार्बोनेट का अमाउंट कम है, बेस का अमाउंट कम है, तो इसका मतलब इसकी वजह से एसिडिक कंडीशन हो रही है। तो बाइकार्बोनेट जब भी चेंज आएगा तो वो कौन सी कंडीशन होगी, मेटाबॉलिक। अब यहां पर CO2 का अमाउंट चेंज क्यों है, क्योंकि ये कॉम्पनसेटेड है, मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो रहा है। तो अब ये क्या कर रहा है, CO2 कैसे हेल्प कर रहा है, CO2 को बॉडी से ज़्यादा बाहर निकाल के लंग्स हेल्प कर रही हैं, और 32 आ गया है CO2 body में, कम आ गया है, क्योंकि CO2 क्या है, एसिड है, तो लंग्स क्या ट्राई कर रहे हैं, एसिड के अमाउंट को कम करने का बॉडी में। तो यहाँ पर रेस्पिरेटरी सिस्टम कॉम्पनसेट कर रहा है किसके लिए, मेटाबॉलिक एसिडोसिस के लिए। अब ये पार्शली कॉम्पनसेटेड है या फुली कॉम्पनसेटेड है, ये क्या है, फुली कॉम्पनसेटेड नहीं है क्योंकि पीएच नॉर्मल नहीं आया, तो ये क्या है, पार्शली कॉम्पनसेटेड मेटाबॉलिक एल्कलोसिस।
राइट। तो ये कंडीशन क्या हो गई, पार्शली कॉम्पनसेटेड मेटाबॉलिक एसिडोसिस। इसी तरह से अगली कंडीशन देखते हैं, इसमें क्या है, पीएच 7.30 है, इसमें भी पीएच क्या है, नॉर्मल से कम है, तो कौन सी कंडीशन है, एसिडिक और एसिडोसिस। यहाँ पर पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 क्या है, 56, 35 टू 45 नॉर्मल है, 56 क्या है, 45 से ज्यादा, तो पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 अगर बॉडी में ज्यादा है तो वो कौन सी कंडीशन है, एसिडिक। इसलिए पीएच क्या है, एसिडोसिस, क्योंकि CO2 क्या है, एसिड है, और अगर एसिड का अमाउंट बॉडी में ज्यादा है तो रेस्पिरेटरी कंडीशन। कौन सी कंडीशन, रेस्पिरेटरी, क्योंकि CO2 में चेंज है। बाइकार्बोनेट अब देखते हैं कितना है, 30, 22 टू 26 नॉर्मल है, मींस बाइकार्बोनेट बेस का लेवल बॉडी में ज़्यादा है। जब बेस का लेवल बॉडी में ज़्यादा हो गया तो एसिडिक कंडीशन तो हो नहीं सकती, तो तो एल्कलोसिस होगी, लेकिन पीएच हमारा क्या बता रहा है, एसिडोसिस हुआ है, तो it means ये कौन सी कंडीशन है, Respiratory Acidosis. रेस्पिरेटरी क्यों है, क्योंकि CO2 का लेवल बॉडी में ज़्यादा है, जिसकी वजह से एसिडोसिस हो रहा है। अब किडनीज कैसे कॉम्पनसेट कर रही हैं बाइकार्बोनेट को क्या करके, क्योंकि एसिडिक कंडीशन है तो बेस को अब बॉडी में बढ़ाना पड़ेगा तभी तो पीएच नॉर्मल आएगा, तो एसिडिक कंडीशन है तो किडनीज क्या कर रही है, बेस को बढ़ा रही है बॉडी में, इसलिए किडनीज क्या कर रही है, कॉम्पनसेट कर रही है, कैसे, बाइकार्बोनेट के लेवल को इंक्रीज करने के लिए। अब हमें पता चल गया कि ये कौन सी कॉम्पनसेशन है। कॉम्पनसेशन तो यहाँ हो ही रही है क्योंकि तीनों का लेवल चेंज है, देखो पीएच भी चेंज है, पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 भी चेंज है और बाइकार्बोनेट भी चेंज है, तो ये कौन सी है, पार्शियली कॉम्पनसेटेड। तो आप पार्शियली कॉम्पनसेटेड कैसे पता लगाएंगे, एक तो पीएच से, पीएच नॉर्मल नहीं है तो फुल कॉम्पनसेशन नहीं है। दूसरी चीज आप क्या देखेंगे कि तीनों का लेवल ही नॉर्मल नहीं है, तीनों ही एबनॉर्मल है, तो ये क्या है, पार्शियली कॉम्पनसेटेड। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट एबीजी क्या है, पीएच 7.43, नॉर्मल क्या है 7.35 टू 7.45। पीएच यहाँ पर क्या है, नॉर्मल है। जब पीएच नॉर्मल आ गया तो आप क्या बोलेंगे कि ये फुल कॉम्पनसेशन है। कैसे, क्योंकि इन दोनों ने एक दूसरे की हेल्प की तो पीएच क्या आ गया, नॉर्मल आ गया। अब यहाँ पर हमने क्या देखना है, जब भी मैंने आपको भी पीछे बताया था कि जब भी हमने फुली कॉम्पनसेटेड एबीजी देखनी है तो हमने पीएच का कैसे पता लगाना है कि वो एसिडिक है या एल्कलोसिस है, तो हमने सेंटर में क्या रखा था, 7.40, 7.40 से इधर वाले 41, 0.41, 0.42, 0.43 एंड 0.44, लास्ट 0.45। इसी तरह से इधर साइड 0.39, 38, 37, 6 3 5, क्योंकि 7.35 टू 7.45 नॉर्मल है और सेंटर में हमने क्या लिया 7.40। 7.40 से इधर वाली रेंज क्या है, स्लाइटली एसिडिक, और इसलिए ये कंडीशन क्या होगी, एसिडोसिस। और 7.40 से ऊपर वाली रेंज क्या है, स्लाइटली एल्कली बेसिक, तो ये कंडीशन क्या है, एल्कलोसिस। अब पीएच हमारा क्या है, 7.43। 7.43 किधर साइड आ रहा है, एल्कलोसिस साइड, तो ये क्या है, स्लाइटली एल्कलोसिस, तो हमारी कंडीशन क्या हो गई, एल्कलोसिस। तो सबसे पहले हमने देख लिया कि पीएच को देख के एसिडिक है या बेसिक है, तो एल्कलोसिस है। अब हम देखेंगे पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 क्या है, 30, 35 टू 45 नॉर्मल है, तो CO2 का लेवल क्या है बॉडी में, डिक्रीज हो रहा है। अगर CO2 का लेवल बॉडी में डिक्रीज हो रहा है मींस एसिड डिक्रीज हो रहा है, एसिड डिक्रीज हो रहा है तो कौन सी कंडीशन होनी चाहिए, एल्कलोसिस। और CO2 को कौन कंट्रोल करता है, रेस्पिरेटरी। मैंने अभी देखकर ही बता दिया कि ये क्या है, रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस है। कैसे, बाइकार्बोनेट का लेवल देखो वो कितना है, 20, 22 टू 26 नॉर्मल है, 20 क्या है, कम है। तो अगर बेस बॉडी में कम है तो कौन सी कंडीशन आएगी, एसिडिक कंडीशन आएगी, मींस एसिडोसिस होगी। लेकिन हमारा पीएच क्या बता रहा है कि एल्कलोसिस कंडीशन है जिसकी वजह से एसिड बेस इंबैलेंस हुआ है, और CO2 का अमाउंट क्या है बॉडी में कम है, मींस एसिड का अमाउंट हमारी बॉडी में कम है, CO2 की वजह से कंडीशन कौन सी हुई है, एल्कलोसिस, CO2 की वजह से हुई है इसलिए रेस्पिरेटरी। और यहाँ पर कौन कॉम्पनसेट कर रहा है, किडनीज। कैसे कॉम्पनसेट कर रही है, बेस के लेवल को कम करके, क्योंकि बेस क्या है, जितना बेस होगा उतनी एल्कलोसिस कंडीशन होगी। जब बेस कम होगा तो बॉडी में एल्कलोसिस सही होने लग जाएगा, क्योंकि जब एसिड बॉडी में थोड़ा थोड़ा बढ़ेगा तो ये नॉर्मल होने लग जाएगा, पीएच नॉर्मल होने लग जाएगा। तो किडनीज ने कैसे कॉम्पनसेट किया, बेस के लेवल को बॉडी में कम करके, और कितना कॉम्पनसेटेड किया, इतना किया कि पीएच क्या आ गया, नॉर्मल आ गया। तो ये क्या है, fully compensated respiratory alkalosis. So respiratory alkalosis हो रहा है और फुली कॉम्पनसेटेड हो रहा है। एक तो हमने ऐसे भी पता लगा लिया, दूसरा कैसे पता लगाएंगे कि फुली कॉम्पनसेटेड है, पीएच नॉर्मल होगा और इन दोनों की वैल्यू एबनॉर्मल होगी। नेक्स्ट देखते हैं, इस एबीजी को इंटरप्रेट करेंगे। पीएच क्या है, 7.43, 7.35 टू 45 नॉर्मल है, 7.43 भी नॉर्मल है, इसी रेंज में आ रहा है। अब 7.43 यहाँ पर देख के हम क्या कह सकते हैं, 7.43 क्या है, एल्कलोसिस कंडीशन है, स्लाइटली एल्कली की साइड आ रहा है, तो पीएच हमारा क्या हो गया, alkalosis. Now partial pressure of CO2 क्या है, 50 है, 35 टू 45 नॉर्मल है, तो CO2 क्या है बॉडी में, इंक्रीज है। जब CO2 body में इंक्रीज होगा तो एसिड इंक्रीज होगा, कौन सी कंडीशन आएगी, एसिडोसिस। पीएच क्या बता रहा है कि एल्कलोसिस कंडीशन है, तो इसकी वजह से तो एल्कलोसिस हुआ नहीं है, तो ये तो नहीं है, रेस्पिरेटरी तो नहीं है। अब मेटाबॉलिक देखो, 40 है रेंज, रेंज नॉर्मल क्या है, 22 टू 26, वैल्यू कितनी आई है 40, तो 40 क्या है, ज़्यादा है, तो बेस हमारी बॉडी में ज़्यादा है। बेस क्या है, बाइकार्बोनेट। जब 40 हमारी बॉडी में ज़्यादा हो गया तो मतलब बाइकार्बोनेट की वजह से कौन सी कंडीशन आई है, एल्कलोसिस, क्योंकि बेस बॉडी में ज़्यादा होता है तो एल्कलोसिस कंडीशन होती है। और बाइकार्बोनेट क्या है, मेटाबॉलिक, तो ये कंडीशन क्या हो गई, मेटाबॉलिक एल्कलोसिस। और CO2 क्या कर रहा है, कॉम्पनसेट कर रहा है, हमारे लंग्स कॉम्पनसेट कर रहे हैं, कैसे, एसिड को बॉडी में बढ़ा के, क्योंकि 50 क्या है, ज़्यादा है। जब एसिड बॉडी में बढ़ेगा तभी तो एल्कलोसिस कंडीशन थोड़ी नॉर्मल आनी स्टार्ट होगी। और इतनी हेल्प की है रेस्पिरेटरी ने कि पीएच क्या आ गया है, नॉर्मल आ गया है, तो ये फुली कॉम्पनसेटेड है, फुली कॉम्पनसेटेड। एक तो हमने ऐसे भी पता लगा लिया फुली कॉम्पनसेटेड, और कैसे पता लगाएंगे कि पीएच क्या नॉर्मल है और ये दोनों कंडीशन क्या है, एबनॉर्मल है। तो ये मैंने आपको क्या बताया कि कॉम्पनसेटेड एबीजी कैसे निकालते हैं, कैसे इंटरप्रेट करते हैं। तो कॉम्पनसेटेड में आ-, मैंने आपको क्या बताया कि जब फुली कॉम्पनसेटेड होगी तो आप क्या देखेंगे, पीएच को देखेंगे कि वो स्लाइटली एसिडिक साइड है या फिर स्लाइटली एल्कलोसिस साइड है। दूसरी बात, हम पेशेंट का डायग्नोसिस अगर दिया हुआ है तो वो भी ज़रूर देखेंगे, उससे भी पता चलता है। जैसे कि अगर पेशेंट को सीओपीडी है तो सीओपीडी मीन्स रेस्पिरेटरी कंडीशन हो सकती है, क्योंकि सीओपीडी के पेशेंट क्या करते हैं, CO2 को रिटेन करते हैं, तो उससे भी हम पता लगा सकते हैं। दूसरी कंडीशन जैसे कि किसी पेशेंट को सीवियर डायरिया है, तो डायरिया में क्या होता है, बाइकार्बोनेट का लॉस होता है, तो वो कंडीशन क्या हो सकती है, मेटाबॉलिक हो सकती है। ऐसे ही सीवियर वॉमिटिंग भी मेटाबॉलिक कंडीशन हो सकती है। तो डायग्नोसिस के बेस पर भी हम जज कर सकते हैं कि एबीजी कैसे इंटरप्रेट करेंगे। सपोज आपको डायग्नोसिस नहीं दिया तो आप ये वाला मेथड यूज कर सकते हैं। नाउ आई होप आपको एबीजी इंटरप्रेट करना ईजी लगा हो और समझ आ गया हो। एंड ऑल्सो अगर आपने बाकी वीडियोस देखनी है Acid Base Balance की, Acid Base Balance क्या होता है उसमें जिसमें मैंने बेसिक समझाया है, देन उसके बाद मैंने सारी disease condition respiratory acidosis, alkalosis, metabolic acidosis and alkalosis बहुत डिटेल में और ईजिली समझाई है, ईजी वे से, तो आप वो भी ज़रूर चेकआउट करें। So I hope you understood this video and if you understood then please like, subscribe and share to my channel. Thank you for watching.